हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? आई होप आप अच्छे होंगे। मेरे बच्चे, chapter number ninth from your NCERT, that is circle. Ninth class में हो आप और नाइन्थ चैप्टर ही चल रहा है, क्या बात है। क्या नाम है चैप्टर का? सर्कल। बच्चों को थोड़ा सा कंफ्यूज करता है ये। <laughs> आप nd Class का चैप्टर कर रहे हैं अगर सर्कल, या फिर टेंथ क्लास के बच्चे सर्कल कर रहे हैं, टेंथ क्लास में भी सर्कल है, दोनों क्लासेस में बच्चे इस चैप्टर को लेकर बहुत इरिटेट होते हैं। सर बड़े अजीब से क्वेश्चन है। <laughs> बड़ी my dear students don't worry, मैंने आपको बोला है इस चैप्टर को मतलब एक ही बार में पूरा कंप्लीट करने की कोशिश ना करें। आपको मैंने जो लेक्चर्स देने हैं सर्कल चैप्टर्स के, बिल्कुल छोटे-छोटे लेक्चर्स देने, उस जिस तरह से मैं ये छोटे-छोटे लेक्चर्स बना रहा हूँ सर्कल के लिए, आपने इन्हीं छोटे लेक्चर्स को देखकर अपनी नोटबुक पे इनके नोट्स बनाते जाने। अब आप प्रीवियस लेक्चर देखो, मैंने जिसमें सिर्फ फोर क्वेश्चंस कवर किए, उसमें दो थ्योरम्स मैंने आपको करवाई 9.1 एंड 9.2। 9.1 का प्रूफ हमारे सिलेबस में अच्छे से कर लेना। दो थ्योरम्स करवाई और एक्सरसाइज जो 9.1 में उसमें दो ही क्वेश्चंस हैं, क्वेश्चन वन एंड टू, दो क्वेश्चंस ये करवाई, तो टोटल कितने हो गए? फोर क्वेश्चंस। तो बिल्कुल छोटा सा लेक्चर था प्रीवियस। तो मैं आपसे सज-, आपको स-, ये सजेशन दूंगा कि नेक्स्ट एक्सरसाइज 9.2 पे जाने से पहले या नेक्स्ट थ्योरम्स करने से पहले आप इन दो, फोर के फोर क्वेश्चंस को पहले परफेक्ट करो, नहीं तो जैसे जैसे आप सर्कल में आगे बढ़ोगे आपको थोड़ी प्रॉब्लम रहेगी। सर्कल के साथ ये कंफ्यूजन है थोड़ा सा। तो मैं ये सजेस्ट करूंगा कि पहले आप इन फोर क्वेश्चंस को परफेक्ट करो, उसके बाद आप आज का लेक्चर देखो। अगर परफेक्ट है तो आज के लेक्चर के लिए रेडी हो जाओ, नोटबुक पेन लेके और मेरे साथ नोट्स बनाओ, ठीक है। तो आज के लेक्चर में हम एक्सरसाइज 9.2, इसमें एक ही एग्जाम्पल है, एग्जाम्पल नंबर 1, ये बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है, ये कवर करूंगा। और इससे पहले एग्जाम्पल किस कॉन्सेप्ट पे बेस्ड है, क्या इसमें अप्लाई होना है, उसके लिए आपको फोर थ्योरम्स को समझना पड़ेगा। थ्योरम नंबर 9.3, 9.4, 9.5 एंड 9.6, इन सिक्स थ्योरम, फोर थ्योरम्स को समझना है, फिर एग्जाम्पल करनी है, उसके बाद हम एक्सरसाइज करेंगे। लेकिन आज के लेक्चर में हम सिर्फ ये फाइव क्वेश्चंस कवर करेंगे जिसमें फोर थ्योरम्स हैं और इन फोर थ्योरम्स को सिर्फ समझना है कि इसमें क्या कॉन्सेप्ट है, इनका प्रूफ हमारे सिलेबस में नहीं है, ठीक। तो एग्जाम्पल वन का तो डिटेल में मैं सोल्यूशन बताने वाला हूं आपको। तो टोटल हो गए कितने क्वेश्चंस? ओनली वन। <laughs> क्योंकि ये थ्योरम्स हैं, इनका तो प्रूफ है ही नहीं सिलेबस में। आपको सिर्फ ये कॉन्सेप्ट समझना है जो मैं समझाने वाला हूं। आप समझो आज के लेक्चर में सिर्फ एक ही क्वेश्चन मैं आपको करवाने वाला हूं। अब सोचो कितना छोटा सा ये लेक्चर है, सिर्फ एक ही क्वेश्चन करना है। अब करना है तो उसको परफेक्ट करना है, फिर ही हम एक्सरसाइज पे जाएंगे, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं।
Uh, if you are new here kindly subscribe the channel and syllabus वगैरह सब डिस्कस हो चुका है प्रीवियस लेक्चर में। ये छोटी छोटी थ्योरम्स जो हमने लास्ट लेक्चर में की 9.1, 9.2 एकदम डिटेल में आपको इनके प्रूफ करवा दिए मैंने। एक्सरसाइज 9.1 क्वेश्चन नंबर 1 क्वेश्चन नंबर 2 दोनों कंप्लीट हो चुके हैं। तो आज का लेक्चर हम शुरुआत कर रहे हैं। अगर आप अपनी NCERT देखें तो वहाँ आर्टिकल नंबर 9.2 है जिसमें ये हेडिंग दे रखी है, perpendicular from the centre to a chord. देखो प्रीवियस लेक्चर में क्या था, कॉर्ड्स, उसमें भी कॉर्ड की बात हो रही थी। कॉर्ड्स हैं तो उसमें कॉन्सेप्ट था कॉर्ड्स इक्वल है तो वो सेंटर में एंगल्स इक्वल बनाती हैं, अगर एंगल्स इक्वल हैं तो कॉर्ड्स इक्वल होती हैं, तो वही चल रहा था। ठीक है, आज के लेक्चर में क्या होगा, एक नई चीज आ गई। क्या ये कॉर्ड है, इसके ऊपर कोई परपेंडिकुलर आ गया सेंटर से। तो आज का जो डिस्कशन है ये परपेंडिकुलर कॉर्ड के बीच की डिस्कशन है इन जनरल, आप ऐसा बोल सकते हैं। देखो आर्टिकल 9.2 में उसने क्या लिखा, perpendicular from centre to a chord, यानी एक सर्कल है, उसके अंदर एक कॉर्ड है और ये इसका सेंटर है, और सेंटर से आप एक परपेंडिकुलर इसके ऊपर बना रहे हैं जिसका नाम हमने OM रखा है। तो जब आप परपेंडिकुलर बनाते हैं किसी कॉर्ड के ऊपर तो क्या होता है, बस इसी पे डिस्कशन है। <laughs> बहुत सिंपल है, आज का लेक्चर भी बहुत इजी है। फोर थ्योरम्स इसके अंदर रहेंगी। सबसे पहले थ्योरम 9.3 क्या कहती है ये थ्योरम, ध्यान से स्टेटमेंट समझो, देखो। प्रूफ सिलेबस में नहीं है बट आइडिया मैं आपको दे दूंगा, प्रूफ भी इसका आप कर सकते हो। The perpendicular from the centre of a circle to a chord bisects the chord. कह रहा है सेंटर से अगर हम कॉर्ड के ऊपर परपेंडिकुलर बनाएं तो वो कॉर्ड को बाइसेक्ट कर देता है। बस ये कॉन्सेप्ट है, डायग्रामेटिकली इसको समझते हैं मेरे बच्चे। This your circle, right, और इसमें एक कॉर्ड ले लो, तो मैंने कॉर्ड ले ली ए बी। अब सर्कल है तो सर्कल का सेंटर भी है, तो ये रहा सर्कल का सेंटर ओ। इस सेंटर से कॉर्ड के ऊपर परपेंडिकुलर बनाना, ये गिवन इंफॉर्मेशन है कि वो परपेंडिकुलर है, इसका नाम हमने रख दिया ओ एम। कह रहा है जो सेंटर से परपेंडिकुलर आ रहा है कॉर्ड के ऊपर, वो कॉर्ड को बाइसेक्ट करता है, यानी जो ए एम है और एम बी है ये दोनों इक्वल है, यानी बाइसेक्ट का मतलब होता है टू इक्वल पार्ट्स। तो परपेंडिकुलर ने कॉर्ड को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर दिया है। ये कॉन्सेप्ट डायरेक्ट आपने क्वेश्चंस में अप्लाई करना है। जैसे आपको पता चलेगा यार सेंटर से जो परपेंडिकुलर आ रहा है कॉर्ड के ऊपर, अगर ऐसा गिवन इंफॉर्मेशन है कि there is a perpendicular from centre to a chord, तो आप कॉर्ड के जो दो पार्ट्स बन गए उनको इक्वल ले सकते हो directly, A M equal to M B, और ये थ्योरम एज ए रीजन डाल देंगे वहां पर। और इसका प्रूफ बहुत सिंपल है।
देखो, अ, अगर प्रूफ करना है तो गिवन में आ जाएगा circle with centre O, O M is perpendicular to the chord A B. To prove में आपको बताना है A M equal to M B. Construction में थोड़ा सा आ जाएगा, दो रेडियई आपको इसके खींचने पड़ेंगे या अब आपने बस इन दोनों ट्राइंगल्स को कॉन्ग्रेंट करना है। तो ट्राइंगल अगर अच्छे से किया है दोनों ट्राइंगल्स को आप कॉन्ग्रेंट कर सकते हो। अभी मैं करके नहीं बता रहा हूं because ये बहुत ईजी है। अभी कॉन्ग्रेंसी कौन सी लगेगी वो मैं आपको बता देता हूं। इसमें लगेगा R H S, right angle, hypotenuse और एक साइड। ये वाला एंगल 90 डिग्री का, angle 1 equal to angle 2, 90 degree हो गया angle, it is given information. O M common side हो गई और ये दो रेडियाई हैं एज ए हाइपोटेन्यूज इस राइट ट्राइंगल के, तो ये दोनों भी इक्वल है, रेडियाई ऑफ सेम सर्कल। तो बाय आर एच एस ये दोनों ट्राइंगल्स हमारी कॉन्ग्रेंट हो जाती हैं, जिससे आप ये बोल सकते हो A M is equal to M B by C P C T. Corresponding parts जो है इक्वल होते हैं कॉन्ग्रेंट ट्राइंगल्स के। तो इन नटशेल आपको ये समझना है कि O M, if O M perpendicular to A B, O M is what, centre से जो परपेंडिकुलर आया कॉर्ड ए बी पे। If O M is perpendicular to A B then you can write directly A M is equal to M B. तो जो भी मैंने आपको समझाया कॉन्सेप्ट बस इतना सही है जितना मैंने ये हाईलाइट किया। Is it clear? तो this is theorem 9.3। लिख लो, जैसा मैंने यहां पर डायग्राम बनाई है ऐसा बना के ये सर्कल वाला पार्ट अपनी नोटबुक पे लिख लो। प्रूफ सिलेबस में नहीं है बट फिर भी मैंने आपको बता दिया, आर एच एस से आप इसको कर सकते हो। चलिए next, now the theorem 9.4, it is a converse of this theorem 9.3। What is this? The line drawn through the center of a circle to bisect a chord is perpendicular to the chord. कह रहे हैं सेंटर से अगर आप कोई लाइन सेगमेंट लेके आ रहे हैं कॉर्ड के ऊपर और वो कॉर्ड को अगर बाइसेक्ट कर रही है तो वो हमेशा वो जो लाइन सेगमेंट सेंटर से आ रही है वो परपेंडिकुलर ही होगा। कन्वर्स है इसका। This is your circle, this is your chord A B. अब यहां से सेंटर से एक लाइन सेगमेंट आ रही, इसका नाम फिर मैं ओ एम ही ले लेता हूं। ओ एम अभी परपेंडिकुलर नहीं है बट इतना पता है ओ एम ने कॉर्ड को बाइसेक्ट कर दिया। यहां पर हम लिखेंगे if A M is equal to M B, अगर ए एम और एम बी इक्वल है तो एम पॉइंट पे 90 डिग्री का एंगल बन रहा होगा, प्रोवाइडेड के जो एम जो है, ओ एम जो है ये सेंटर से ही आया है जी, ठीक है, M point is from centre. तो if A M is equal to M B then you can write O M perpendicular to A B. ये कॉन्सेप्ट है।
Is it clear? Proof is again very simple. फिर से अगर आप यहाँ पे दो रेडियाई बना देते हैं और इन दोनों ट्राइंगल्स को आपने कॉन्ग्रेंट कर लेना है। अब ये कॉन्ग्रेंट होंगी एस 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 क्राइटेरिया से, ठीक, क्योंकि ये दोनों रेडियस इक्वल है, ठीक, ये कॉमन है, ए एम एम बी के इक्वल इट इज गिवन, तो एस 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 ए कॉन्ग्रेंट हो गई, कॉन्ग्रेंट हो गई तो ये दो एंगल्स वन एंड टू ये दोनों इक्वल हो गए, लेकिन ये दोनों एंगल्स हैं लीनियर पेयर, तो हुए ना 90 90 डिग्री से, तो उससे प्रूव हो जाता है O M is perpendicular to A B. Proof syllabus में नहीं है, फिर भी आपको बता दिया कैसे करना है, आपको ये कॉन्सेप्ट ध्यान में रखना है। तो जितना मैंने लिखा है इतना ही आप अपनी नोटबुक पे लिख लो, सर्कल बनाओ, कॉर्ड बनाओ, ओ एम बनाओ, ए एम एम बी के इक्वल है तो ओ एम परपेंडिकुलर होगा। तो ये कॉन्सेप्ट हम क्वेश्चंस में डायरेक्ट अप्लाई करेंगे। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट बच्चे आर्टिकल आ जाता है एक 9.3, फिर इसी पे दो थ्योरम्स डिस्कस होएँगी, उसके बाद एग्जाम्पल की तरफ जाएँगे। आर्टिकल क्या है? Equal chords and their distances from the centre. अब फिर से कॉर्ड की बात आ रही है, अब यहाँ पे सेंटर से कॉर्ड का डिस्टेंस पे डिस्कशन होएगी। अभी दो थ्योरम्स में क्या किया, जो परपेंडिकुलर खींच रहे थे वो कॉर्ड को क्या कर रहा है, अगर कॉर्ड दो पार्ट पे इक्वल हो रही तो वो क्या परपेंडिकुलर है, ये डिस्कशन होगी। अब क्या कह रहा है, कॉर्ड्स हैं, अगेन कॉर्ड्स हैं, वो इक्वल है, अब सेंटर से उनका डिस्टेंस कैसा रहेगा, ये डिस्कशन होनी है। इसके लिए बच्चे आपको एक पॉइंट माइंड में रखना है। ऑफ कोर्स जो आपने शायद प्रीवियस क्लास में भी वो डिस्कस किया होगा कभी, डिस्कशन ये है कि यार अगर हमारे पास कोई लाइन सेगमेंट ए बी है और हम एक पॉइंट लेते हैं जो इस लाइन सेगमेंट में नहीं कहीं बाहर ले लेते हैं, मानो ये पी पॉइंट, तो इस पी पॉइंट से आप ए बी पे कितने डिस्टेंस बना सकते हो, बताओ कितने बना सकते हो? बहुत सारे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। You can draw infinite many distances, infinite many distances from a point P which is outside this line segment. जो लाइन सेगमेंट के बाहर का कोई पॉइंट है उसके ऊपर से आप बहुत सारे डिस्टेंसेस इस लाइन सेगमेंट पे बना सकते हैं। बट पॉइंट क्या है, जो सबसे छोटा डिस्टेंस होता है, जो सबसे छोटा डिस्टेंस होता है वो परपेंडिकुलर कहलाता है, यानी जो OM है वो हमारा परपेंडिकुलर होगा। अब जब मैं दो थ्योरम्स यहां पे समझा रहा हूं उसमें क्या पॉइंट है कि अगर आपके पास कॉर्ड है और उसका सेंटर से आप डिस्टेंस की बात कर रहे हो, अब सेंटर से देखो कॉर्ड के ऊपर बहुत सारे डिस्टेंसेस बना, बनाए जा सकते हैं, लेकिन जिस डिस्टेंस की थ्योरम में बात की जा रही है, जब क्वेश्चंस में बात की जा रही है, वो डिस्टेंस हमेशा परपेंडिकुलर डिस्टेंस होगा, ये आपको ध्यान रखना है।
अब वहाँ लिखा है the distance of chord from the centre, तो आप समझो किस डिस्टेंस की बात हो रही है, स्मॉलेस्ट डिस्टेंस की बात हो रही है। और वो स्मॉलेस्ट डिस्टेंस कौन सा है, जो परपेंडिकुलर बन रहा है कॉर्ड के ऊपर। ये ध्यान रखना, इस डिस्टेंस की बात नहीं हो रही होगी, इस डिस्टेंस की बात नहीं हो रही होगी, जो सबसे छोटा डिस्टेंस होगा उसकी बात हो रही होगी थ्योरम में, क्योंकि थ्योरम में ऐसा मेंशन नहीं होगा। थ्योरम में लिखा होगा the distance of chord from the centre, the distance of chord from the centre. तो जो डिस्टेंस वर्ड यूज किया गया है दैट इज परपेंडिकुलर डिस्टेंस। कौन सा distance? Perpendicular distance, smallest distance. Is it clear? तो ये समझना बहुत जरूरी था, क्योंकि थ्योरम्स में नहीं तो कंफ्यूजन बनी रहती है। बच्चे कई बार पूछते हैं सर कॉर्ड का हमने सेंटर से डिस्टेंस लेना है, कौन सा डिस्टेंस लेना है, क्योंकि ये सर्कल है ना, ये कॉर्ड है, ये, ये सेंटर है सर्कल का ओ। बच्चे ने पूछ लिया सर ओ से तो मैं बहुत सारे डिस्टेंसेस ए बी पे बना सकता हूं, किस डिस्टेंस की बात कर रहे हो? तो इसलिए इट इज अंडरस्टूड कि हम हमेशा छोटा डिस्टेंस जो होगा यानी परपेंडिकुलर डिस्टेंस होगा उसकी बात कर रहे हैं। Is it clear? Okay, चलिए अब बढ़ते हैं आगे। नाउ द थ्योरम 9.5, पढ़ो स्टेटमेंट क्या लिखी है, equal chords of a circle. देखो जब हमने प्रीवियस लेक्चर देखा वहाँ भी इक्वल कॉर्ड्स थी, तब वहाँ इक्वल कॉर्ड्स क्या कर रही थी, सेंटर में इक्वल एंगल बनाती। अगर दो कॉर्ड्स इक्वल हैं तो सेंटर में वो इक्वल एंगल्स बनाती हैं। यहाँ पर क्या है, फिर से इक्वल कॉर्ड्स हैं। अब वो क्या कर रही हैं, are equidistance from the centre. जो दो कॉर्ड्स इक्वल होती हैं, दो या दो से ज्यादा कॉर्ड्स अगर इक्वल हैं तो सेंटर से उनका डिस्टेंस भी इक्वल ही होता है। कौन सा डिस्टेंस? परपेंडिकुलर डिस्टेंस, और कोई डिस्टेंस मत ले ले जाना, चाहे वो एक ही सर्कल की बात हो या फिर बहुत सारी कॉन्ग्रेंट सर्कल की बात हो। कॉन्ग्रेंट सर्कल होती हैं जिनका रेडियस सेम होता है, यानी देखो एक सर्कल, ये दो सर्कल, ये तीन सर्कल, ये चार सर्कल, मैंने चार सर्कल बना दी और ये फोर की फोर सर्कल्स क्या है, कॉन्ग्रेंट सर्कल्स हैं, मतलब इन सबका रेडियस सेम है। तो यहाँ पर अगर मैं कॉर्ड्स बनाता हूँ, सेम साइज की कॉर्ड्स बनाता हूँ, ये सभी कॉर्ड्स इक्वल है, तो सेंटर से जो इनका डिस्टेंस होगा, सेंटर से जो इनका डिस्टेंस होगा वो फोर की फोर सर्कल्स का सेम होगा, यानी ये डिस्टेंस, ये डिस्टेंस, ये डिस्टेंस, ये डिस्टेंस हमेशा सेम होगा। और ये कौन सा डिस्टेंस है, परपेंडिकुलर डिस्टेंस। क्लियर? और अगर सिर्फ एक ही सर्कल में बात करें तो if you have two chords, these are two chords A B and C D, these are two chords A B and C D of same circle and both the chords are equal, और दोनों कॉर्ड्स से इक्वल है, दोनों कॉर्ड्स ये इक्वल है। अब दोनों कॉर्ड्स क्योंकि इक्वल हैं तो सेंटर से इनका डिस्टेंस भी इक्वल होगा। कौन सा डिस्टेंस? परपेंडिकुलर डिस्टेंस। यानी यहाँ से अगर आप परपेंडिकुलर खींचते हैं और यहाँ से भी इसके ऊपर परपेंडिकुलर खींच देते हैं तो ये दोनों का लेंथ सेम होगा। इसका नाम अगर मैं एम रख रहा हूँ, इसका नाम अगर मैं एन रख रहा हूँ, ये दोनों इक्वल होंगे। O M is equal to O N होगा, O M is equal to O N होगा, क्योंकि कॉर्ड्स इक्वल, कॉर्ड्स इक्वल नहीं है तो ये डिस्टेंस भी इक्वल नहीं होते। क्लियर? जो थ्योरम 9.1 की थी ना, उसमें कॉर्ड्स इक्वल है तो वो क्या करती थी, सेंटर में इक्वल एंगल्स बनाती थी, ऐसे ये एंगल्स इक्वल। अब यहाँ पे क्या है, अगेन कॉर्ड्स आर इक्वल, अब इनका डिस्टेंस इक्वल है। क्लियर है? तो ये है थ्योरम 9.5। क्वेश्चन में जब आप करोगे वहाँ लिखा होगा कॉर्ड्स आर इक्वल, तो शायद आपको वो डिस्टेंस की नीड होगी, तो आपने वो डिस्टेंस इक्वल खुद से ले लेने, परपेंडिकुलर डिस्टेंस। क्लियर है? इसका प्रूफ भी आप बड़े मजे से कर सकते हैं कि ये दोनों डिस्टेंस इक्वल कैसे हो गए। प्रूफ सिलेबस में नहीं है बट आप कर सकते हैं, थोड़ा आइडिया भी आपको दे देता हूं। आपने अगेन ये दोनों ट्राइंगल्स को कॉन्ग्रुएंट कर देना और ये दोनों ट्राइंगल्स कॉन्ग्रुएंट हो रही होंगी एस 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 क्राइटेरिया से, क्योंकि ये कॉन्ग्रुएंट कर दी हमने, तो जो दो कॉन्ग्रुएंट ट्राइंगल्स होते हैं उनका एरिया भी इक्वल होता है। तो area of triangle A O B and area of triangle C O D, दोनों के एरियाज इक्वल है, कॉन्ग्रुएंट फिगर्स हैं यार, कॉन्ग्रुएंट ट्राइंगल्स उनका एरिया आपस में इक्वल होगा, सेम एरिया होगा। अब इस कॉन्सेप्ट से आप इनके परपेंडिकुलर को इक्वल बता सकते हो, क्योंकि इसका बनेगा one by two base into height और हाइट है इसकी ओ एम, इसका बनेगा one by two base into height, base इसका सी डी, हाइट इसकी O N, one by two, one by two दोनों तरफ से cancel, A B A B, A B C D दोनों तरफ से कैंसिल, क्योंकि ये दोनों इक्वल है, और पीछे क्या बचा O M and O N, equal prove हो गया। तो प्रूफ भी कर सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है, बट सिलेबस में नहीं है, तो अभी आप सिर्फ कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझें। Next is theorem 9.6, it is converse of this theorem 9.5, जो कि बहुत सिंपल है। Chords equidistance from the centre, कह रहा है एक सर्कल है जब बहुत सारी सर्कल्स हैं जो कि सेम रेडियाई की हैं, तो यहाँ पे कॉर्ड्स बनाई गई हैं, 2 3 4 5, बहुत सारी कॉर्ड्स बना दो इस सर्कल के अंदर, मैंने दो ही बनाई। कह रहा है ये सेंटर से समान दूरी पर है, यानी ये, ये डिस्टेंस इक्वल है, O M and O N, ये दोनों डिस्टेंस अगर इक्वल है, यानी जो कॉर्ड्स हैं वो सेंटर से इक्विडिस्टेंस पर हैं, तो ये कॉर्ड्स भी आपस में इक्वल होंगी। This is a converse. तो यहाँ पर हम ये कॉन्सेप्ट को सिर्फ अंडरस्टैंड कर रहे हैं, डायरेक्ट इसको अप्लाई करना आपने क्वेश्चंस पे। तो if in a circle O M is equal to O N, then chord A B is equal to chord C D. तो ये है कन्वर्स ऑफ थ्योरम 9.5।
तो देखा तीनों, अ, फोर की फोर थ्योरम्स आपको समझ में आ गई, 9.3, 9.4, 9.5 एंड 9.6 हो गई फोर थ्योरम्स। अब हम एक्सरसाइज 9.2 की जो एक ही एग्जाम्पल है उसको हम करेंगे। That is very important. This is example number 1। Please read the statement. कह रहा है टू, अच्छा इसका डायग्राम गिवन नहीं है, डायग्राम खुद बनाना है, तो इसलिए स्टेटमेंट को ध्यान से समझें क्या इसमें बोला जा रहा है। कह रहा है two intersecting chords of a circle make equal angles with the diameter passing through the centre, passing through the point of intersection. देखो इसमें दो कॉर्ड्स हैं, वो आपस में इंटरसेक्ट कर रही हैं। जो इंटरसेक्टिंग पॉइंट है वहाँ से एक डायमीटर बनाया गया, ठीक। तो डायमीटर के साथ ये दोनों कॉर्ड्स एंगल्स बना रही हैं और वो दोनों एंगल्स इक्वल हैं। It is given information, तो आपको प्रूव करना है कॉर्ड्स आर इक्वल। <laughs> है ना थोड़ा कंफ्यूजिंग, तो ये थोड़ी कंफ्यूजन रहता है स्टेटमेंट में, बट you don't worry, बूंद बूंद से ही सागर बनता है। छोटे छोटे लेक्चर्स जो मैं दे रहा हूँ इनके अच्छे से नोट्स बनाओ, इनको परफेक्ट करके फिर नेक्स्ट लेक्चर की तरफ जाओ, सर्कल में आप परफेक्ट हो जाओगे। तो देखिए यहाँ पर मैं डायग्राम से आपको समझाता हूँ। प्रूफ इसका बहुत सिंपल है, कोई इतनी घबराने वाली बात नहीं। ये सर्कल बना दी, जैसे ही बनी यार, आप कंपास से बनाना, मैं फ्री हैंड से बना रहा हूँ। तो मेरे बच्चे ये मेरे पास आ गया chords, two chords, let its name is A B, अपनी मर्जी से नाम दे सकते हैं इसका। ये कॉर्ड ए बी, ये कॉर्ड सी डी। अब देखो दोनों कॉर्ड्स हैं, इनको इक्वल प्रूव करना है, कॉर्ड्स आर इक्वल। तो टू प्रूव मैं यहाँ पहले लिख देता हूँ, टू प्रूव क्या, ये कॉर्ड्स को इक्वल करना है, A B is equal to C D. अब ये कॉर्ड्स इक्वल कैसी होंगी बताओ, कैसे होंगी इक्वल? जहाँ तो हम प्रूव कर दें सेंटर में ये जो एंगल बना रही है वो इक्वल है, थ्योरम 9.1। जहाँ फिर हम ये प्रूव कर दें जो अभी अभी हमने सीखा कि सेंटर से इनका डिस्टेंस सेम है, <laughs> सेंटर से इनका डिस्टेंस सेम है, सेंटर से अगर इनका डिस्टेंस सेम हुआ तो कॉर्ड्स इक्वल हो जाएँगे। तो अभी जो कॉन्सेप्ट सीखा वही इसमें अप्लाई होने वाला है। तो ये हमने टू प्रूव है, गिवन में आ जाएगा। I hope given you can write a circle with centre O, a circle with centre O, तो ये इसका हमने सेंटर ले लिया। And two chords A B and C D, A B and C D are two intersecting chords, intersecting chords at, जिस पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रही है मानो उसका नाम हम ई रख लेते हैं, एट ई। और एक डायमीटर भी है, डायमीटर, अ, जो कि इंटरसेक्टिंग पॉइंट से पास कर रहा है। देखो passing through the point of intersection, तो ये इंटरसेक्टिंग पॉइंट है, यहाँ से पास कर रहा है। ये, ये डायमीटर, ये रेडियस होगा, इसको आगे ले जाओ, ठीक, तो इसका नाम रख लेते हैं पी क्यू। तो diameter P Q passing through the intersecting point E, ये सब आप लिख ले। तो गिवन हो गया, टू प्रूव हो गया। यहां पे आपको एक कंस्ट्रक्शन करनी पड़ेगी। कंस्ट्रक्शन बड़ी इंपॉर्टेंट है इसमें। सेंटर से कॉर्ड के ऊपर परपेंडिकुलर बनाने, सेंटर से कॉर्ड के ऊपर परपेंडिकुलर बनाने, तो ये परपेंडिकुलर बना दी। अब ये जो परपेंडिकुलर बनाए, आपने प्रूव करना है पहले ये परपेंडिकुलर्स आपस में इक्वल है, अगर ये इक्वल है तो कॉर्ड्स भी इक्वल होगी। तो सारा काम है इन परपेंडिकुलर्स का। तो इसका नाम ओ एम रख लिया, इसका नाम ओ एन रख लिया। तो कंस्ट्रक्शन में क्या है, draw O M perpendicular A B and O N perpendicular C D. Construction यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है, जो परपेंडिकुलर दो बनाए हैं इनको ध्यान में रखना, बनाने ही पड़ेंगे, और इन परपेंडिकुलर्स को मैं इक्वल करने वाला हूं क्योंकि बड़े मजे से हो जाएगा। अच्छा, गिवन इंफॉर्मेशन में एक चीज और है, जो इक्वल एंगल्स बन रहे हैं वो कौन से हैं, ध्यान से समझो मेरे बच्चे। कॉर्ड ने डायमीटर के साथ है, ए बी कॉर्ड ने डायमीटर के साथ एंगल बनाया, ये वाला एंगल, इसका नाम वन रख रहा हूं, और ये वाला एंगल इसका नाम टू रख रहा हूं, ये सी डी कॉर्ड का एंगल। तो एंगल वन और एंगल टू भी इक्वल है, ये गिवन इंफॉर्मेशन, क्लियर। तो पहले मुझे यहां पर इन दोनों ट्राइंगल्स को कॉन्ग्रुएंट करना होगा, कौन सी, P O M, P O N. अगर ये दोनों ट्राइंगल्स मैं कॉन्ग्रुएंट कर देता हूं तो मेरा ओ एम और ओ एन इक्वल हो जाएंगे, यानी परपेंडिकुलर्स मैंने इक्वल कर दिए जो कॉर्ड पे बने हुए हैं, तो ऑटोमेटिकली कॉर्ड्स भी इक्वल हो जाएंगी, जो अभी अभी हमने थ्योरम्स पी। तो यहां पे दोनों ट्राइंगल्स को कॉन्ग्रुएंट करने के लिए क्राइटेरिया कौन सा लगेगा, triple S, S A S, R H S, A S A या फिर ए ए एस, कौन सा लगेगा? तो यहां पर अप्लाई होगा A S A, A S A. देखो ये एंगल वन इक्वल है, ये कॉमन साइड है, इसका नाम है ओ ई। मुझे ये वाला एंगल किसी तरह से इक्वल प्रूव करना है, ये वाला एंगल, इनको मैं हाईलाइट कर रहा हूं, इनकी नेमिंग कर देता हूं। वन टू, इसका नाम थ्री रख लेते हैं, इसका नाम फोर है। तो थ्री फोर मैं इक्वल करूंगा, उसके बाद ए एस ए से दोनों ट्राइंगल कॉन्ग्रुएंट होंगी, ओ एम ओ एन के इक्वल होगा तो कॉर्ड्स इक्वल हो जाएंगे। <laughs> बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। अब मैं यहां थ्री फोर को इक्वल कैसे करूंगा, ध्यान से देखो। प्रूफ मेरे बच्चे, मेरे बच्चे, एंगल वन और angle three, angle one angle three और ये वाला एंगल जिसका नाम है E M O, M point पे E M O, angle E M O, ये तीनों 180 डिग्री, तीनों का सम 180 degree, why angle sum property.
ठीक है, angle sum property in triangle आप मेंशन कर सकते हो ई एम ओ। तो ये छोटी सी जो ट्राइंगल है, ये, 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 ये छोटी ट्राइंगल, इन तीनों एंगल्स का सम मैंने 180 लिया। इसी तरह से इसके अपोजिट जो ट्राइंगल है, अ, ई ओ एन, इसमें भी तीन एंगल है, 2 4 और ये एन पॉइंट पे एंगल बना हुआ, इन तीनों का सम भी 180 के equal. Also in triangle E O N, E O N, इसमें भी तीन एंगल है, एक 2 है, एक 4 है और एक एन पे जो एंगल है E N O, E N O, इनका सम भी किसके इक्वल 180। Reason same, angle sum property. ठीक है, तो ये नंबर 1, ये नंबर 2, अब इनका भी सम 180, इनका भी सम 180, इनको इक्वेट कर लो। तो from 1 and 2, angle 1 plus angle 3 plus angle E M O is equal to angle 2 plus angle 4 plus angle E N O. यहाँ पे एंगल 1 और एंगल 2 कैंसिल हो जाएँगे, रीजन डालो angle 1 equal to angle 2, ये गिवन इंफॉर्मेशन थी 1 2 के इक्वल है, ये कैंसिल हो गई। <coughs> उसके बाद angle E M O, angle E N O, इनको भी कैंसिल कर दो, क्योंकि angle E M O, E M O is equal to angle E N O, ये दोनों एंगल्स भी इक्वल है एंड ईच 90 डिग्री, ये भी कैंसिल हो गया। तो पीछे क्या बचा, angle 3 equal to angle 4। तो देखो किसी तरह, किस तरह से मैंने एंगल 3 और एंगल 4 को इक्वल कर दी। बहुत सिंपल है, एंगल सम प्रॉपर्टी दोनों ट्राइंगल्स में लगानी, दोनों का सम 180 होता है, इक्वेट करो, सब कैंसिल होएगा, यही दोनों ही बचेंगे। अब यहां पर ये दोनों ट्राइंगल्स को कॉन्ग्रुएंट हम करने वाले हैं। तो in triangle O M E, in triangle O M E and triangle O N E, दोनों ट्राइंगल्स को कॉन्ग्रुएंट करो। कैसे? Angle 1 is equal to angle 2, it is given. Angle 3 is equal to angle 4, proved, just proved here, proved above. और इनके बीच की जो साइड है कौन सी, ई से जो ओ आर ई, ये कॉमन। तो therefore by A S A congruence rule triangle O M E is congruent to triangle O N E. क्योंकि ट्राइंगल ये कॉन्ग्रुएंट हो गई है तो आप लिख सकते हो O M is equal to O N, C P C T. अब क्योंकि ओ एम ओ एन के इक्वल हो गया, यानी सेंटर से जो परपेंडिकुलर जा रहे हैं कॉर्ड्स के ऊपर, उन परपेंडिकुलर्स को इक्वल कर दिया, O M equal to O N हो गया। इसका मतलब जो कॉर्ड्स हैं ए बी और सी डी वो भी इक्वल हो गई। ठीक है, इसका रीजन डाल दें कि कॉर्ड्स इक्वल कैसे हो गई। Chords equidistant from centre are equal, बस इतना रीजन डाल दें। लास्ट वाली थ्योरम आपको समझाई, that's all. I hope this is clear. Very important example, अच्छे से कर लेना। करने लायक आज के लेक्चर में एग्जाम्पल ये, समझने लायक आपकी 4 थ्योरम्स है। तो नेक्स्ट लेक्चर में हम एक्सरसाइज 9.2 स्टार्ट कर देंगे। थैंक यू बच्चे, bye bye and take care.